जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study YouTube channel में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC CGL 2023 की tier 1 की कट ऑफ को। जी हाँ, फाइनली आप लोगों की Answer Key जारी हो चुकी है और अभी तक अगर आपने Answer Key नहीं देखी है तो आपको link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप Answer Key चेकआउट कर सकते हैं। और आपने अगर Answer Key चेक कर ली तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपकी किस कैटेगरी से कितने नंबर बन रहे हैं अभी Answer Key देखने के बाद। देखिए यहाँ पर Answer Key आने के बाद सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। जिस तरीके से जो है यहाँ पर सर्वे किया गया है उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप लोगों के tier 1 का जो कट ऑफ है वो कितना क्या जा सकता है। ठीक है, सटीक जानकारी मिलेगी। चैनल पर नए हैं Subscribe कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं कट ऑफ की कि क्या रह सकता है सेफ स्कोर आप लोगों के मेंस में जाने के लिए। तो देखिए अभी आप लोगों की Answer Key जारी की गई है और अभी आपने जो है अपने जो रॉ मार्क्स है वो चेक किए हैं, है ना। आपकी जो रॉ मार्क्स है वो कितने क्या आ रहे हैं वो आपको अभी पता चल चुका है कि आपने Answer Key देखी, उसमें आपने कितने सही किए थे, कितने गलत किए थे और नॉर्मल जो आपके माइनस मार्किंग है उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर कितना क्या आप लोगों को स्कोर देखने को मिला है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या रही है उसको हम सबसे पहले देखते हैं, है ना। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो 2021 और 22 की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, 2021 और 2022 में जनरल कैटेगरी में जो कट ऑफ गई हुई थी, है ना, tier 1 की यहाँ कट ऑफ मैं डिस्कस कर रहा हूँ। tier 1 के लिए जो है आपका 130 नंबर पर जो है आपका हो गया था, ठीक है, और 2022 में जो है ये कट ऑफ घट गई थी जो कि दो हज़ार, सॉरी, एक सौ चौदह रही थी, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी के लिए यहाँ पर आप लोगों की जो है 117, ठीक है, 2021 में, और 114 जो है 2022 में रही थी। ईडब्ल्यूएस में आपकी जो है यहाँ पर 109 और ये घटकर 102 हो गई थी। और एससी की बात करें तो यहाँ पर 94, ठीक है, जो कि 89 हो गई थी 2022 में, ठीक है। एसटी में देखें तो यहाँ पर 81 नंबर पे हो गया था 2021 में, और यहाँ पर आप लोगों का 77 नंबर 2022 में जो है tier 1 के लिए, है ना, यहाँ पर tier 1 में सिलेक्शन हो गया था टीयर 2 के लिए। अब यहाँ पर 2023 की जितनी क्या वैकेंसी है, है ना, किस तरीके का पेपर का लेवल था, है ना, अटेम्प्ट क्या किस प्रकार से किए गए थे उसके एनालिसिस, और जो आपकी फाइनल Answer Key आ चुकी है उसके बाद का जो एनालिसिस हुआ है, जिस प्रकार से स्टूडेंट्स के जो नंबर आए हैं, है ना, उसके अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ रहेगी, यहाँ पर मैं बिल्कुल आप लोगों को सटीक जानकारी दे रहा हूँ। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है उसमें आप लोगों को देखेंगे तो आपकी जो है सात हज़ार पाँच सौ यानी साढ़े सात हज़ार वैकेंसी यहाँ पर इस बार रखी गई है, ठीक है। उस अकॉर्डिंग कट ऑफ क्या यहाँ पर जा सकता है टीयर 2 के लिए। यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप जनरल कैटेगरी से है तो 125 से 130 नंबर के बीच आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी आप लोगों का tier 1 हुआ है, tier 1 के बाद जो है आपको मेंस में जो है एंट्री मिलेंगी, ठीक है। मेंस के बाद आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला जो प्रोसेस है वो होगा, मेडिकल एग्जाम होगा। इन सब प्रोसेस को देखते हुए जो tier 1 की कट ऑफ है यहाँ पर, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो आप लोगों का 115 से 120 नंबर, वहीं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अगर आप है तो यहाँ पर आपको 110 से 120 नंबर के बीच आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी।
है ना। एससी कैटेगरी की बात करें तो पंचानवे से लेकर 105 और एसटी में आप लोगों का जो है पचासी से लेकर पंचानवे के नंबर आपको, अगर आपके इतने अभी आंसर की में आ रहे हैं तो आप बिल्कुल अपने आप को सेफ समझिए। यहाँ पर आप लोगों को मेंस के लिए जो है आपका नाम आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों के देखिए आंसर की में जो है आप लोगों के अभी ऑब्जेक्शन भी होंगे, है ना। दूसरी चीज़ नॉर्मलाइजेशन भी होगा, तो ऑब्जेक्शन में आप ये लेकर चल सकते हैं कि आपके दो से तीन नंबर ऑब्जेक्शन वाले शिफ्ट में बढ़ जाएंगे। नॉर्मलाइजेशन में आपके सात से पा-, आठ नंबर यहाँ पर आपको बढ़ने को देखेंगे, मतलब मिलेंगे कोई कोई शिफ्ट में, ठीक है। तो ये भी सारी चीज़ें, अ, जो है यहाँ पर, अ, मिलने वाली। अगर इससे अगर आपके जो है प्लस माइनस पाँच भी है, ठीक है, प्लस माइनस पाँच भी, जैसे कि मैंने यहाँ पर दस का अंतर भी लिया है, ठीक है, तो उस अकॉर्डिंग आप जो है सेफ समझिए अगर आपके इतने नंबर अभी आ रहे हैं आंसर की देखने के बाद, ठीक है। इससे ज़्यादा कट ऑफ आपको देखने को नहीं मिलेगा रॉ मार्क्स पर, ठीक है। उसके बाद आपके नॉर्मलाइजेशन नंबर बढ़ेंगे, उस अकॉर्डिंग आपके जो नंबर, आपकी जो कट ऑफ है वो बन जाएगी, ठीक है। उम्मीद है सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।